Zinteractive, your own training institute.
अब हमने Bevel भी सीख लिया है, Inset भी सीख लिया है और Bevel की थोड़ी सी हमने इश्यूज लास्ट क्लास में देखे थे कि एन गॉन के वजह से लूप कट नहीं लगता तो कैसे मैनुअली लगा सकें। एक और इशू हमारे पास आता है, आ, वो इस वजह से आता है कि अगर हम लोग ऑब्जेक्ट मोड में हों, ठीक है। अब ये मेरे पास आ, ये मॉडल है, ये भी एक यानी कि ये ऑब्जेक्ट है, ये भी एक ऑब्जेक्ट है जो क्यूब है, ऑब्जेक्ट मोड के अंदर हूँ मैं, और अगर मैं स्केल की ऑप्शन लेके यहाँ से इसको स्केल कर देता हूँ इस तरह, ठीक है, स्ट्रेच आप कह सकते हैं इसको मैंने कर दिया, तो ये स्ट्रेच हो गए, ठीक है। तो जब ये स्ट्रेच हो जाते हैं और फिर आप आ, इसके बाद इनको सेलेक्ट करके एडिट मोड पे आते हैं। मैं अगर एडिट मोड पे आऊँ, वैसे एक काम करता हूँ, बगैर एडिट मोड पे जाने आ, से पहले इनको थोड़ा सा यहाँ मूव करते हैं और एक और क्यूब यहाँ लगा देते हैं, और इस इसको मैं स्केल नहीं करता, इसको मैं वैसे ही का वैसे ही छोड़ देता हूँ, ठीक है। तो इन तीनों को सेलेक्ट करते हैं और एडिट मोड पे आ जाते हैं। अब एडिट मोड पे तो मैं आ गया हूँ, अब मैं टू प्रेस करके एज ले लेता हूँ। अब पहले तो एज इसका जो है मैं आ, मैं करता हूँ उसको Bevel करता हूँ, कंट्रोल B किया, एज Bevel किया और स्क्रॉल व्हील किया, बहुत अच्छी तरह से बड़ा स्मूथ ज़बरदस्त किस्म का मेरे पास एक आ, यानी Bevel आ गया है, ठीक है। अब आपको याद होगा मैंने ये वाला ऑब्जेक्ट जो है ना, ये जो बॉक्स था इस तरह का क्यूब, ये मैंने स्केल अप कर दिया था। तो अगर मैं इसका एज लेता हूँ और फिर कंट्रोल B करता हूँ और इसको Bevel करता हूँ, तो आप ये देखें, पहले तो इसको वो हटा देता हूँ सेगमेंट्स, आप देखिए Bevel कुछ अजीब तरीके से हो रहा है, ठीक है। और मैं अगर इसका वो बढ़ाता हूँ यहाँ पर सेगमेंट्स, तो आप देखें इस Bevel में और इस Bevel में बहुत फ़र्क है। ये बड़ा स्मूथ और बैलेंस्ड Bevel है, ये बहुत स्क्वैश्ड स्ट्रेच्ड Bevel है। उसकी वजह ये है कि क्योंकि ये मैंने ऑब्जेक्ट को कर दिया था स्केल्ड अप, ठीक है। अब इसी तरह एक और चीज़ है, वो ये है कि अगर मैं यहाँ पर थ्री प्रेस करता हूँ, ये फेस लेता हूँ और इसको इंसेट करता हूँ, तो इंसेट भी आप देखें बड़ी ज़बरदस्त तरीके से बहुत इवन बैलेंस्ड इंसेट हो रहा है। और अगर मैं इस ऑब्जेक्ट को लेता हूँ या फिर ये फेस लेता हूँ, ठीक है, और इंसेट करता हूँ, तो आप देखेंगे ये यहाँ पर, एक मिनट यहाँ से करते हैं, आप यहाँ देखें कि ये इंसेट भी सही नहीं हो रहा, ये यहाँ से थोड़ा सा स्ट्रेच्ड है, ये, ये स्ट्रेच नहीं है, बैलेंस नहीं है, ये साइज़ छोटा है, ये साइज़ बड़ा आ रहा है, यहाँ पर इसकी विड्थ ज़्यादा बड़ी है, इसकी विड्थ छोटी है। अब ये होता क्यों है? मैं वापस आपको लेकर चलता हूँ ऑब्जेक्ट मोड में। अब इस क्यूब को मैं लेता हूँ, एन प्रेस करता हूँ कीबोर्ड पे और यहाँ आपको दिखाता हूँ असल में हुआ क्या है। अगर आप देख, आ, देखते हैं ना यहाँ पर जिसका स्केल है, या स्केल देखें, डायमेंशंस देखें, 1 1 1 2 2 2, ठीक है। अगर मैं इसको लेता हूँ यहाँ पर, इसका जो स्केल है ना कि 1 1 1 होना चाहिए और ये 2 2 2 होना चाहिए डायमेंशंस, मगर ऐसा नहीं है। तो क्या हो गया, ये स्केल हो गया, ये जो है ये स्ट्रेच्ड हो गए, ठीक है, ये भी स्ट्रेच्ड हो गया है। तो इसी वजह से रिजल्ट जो है वो थोड़ा सा इस तरह का इस, इन पे नजर आ रहा है। अब इसको सॉल्व करने का तरीका कैसे है, पहले तो हम ये इसको डिलीट करते हैं और कं-, और शिफ्ट ए अगर मैं यहाँ पर एक मैश लगाता हूँ क्यूब, ठीक है, इसको यहाँ मूव कर देते हैं और फिर शिफ्ट टी वाई पे इसको यहाँ मूव कर देते हैं। अब मुझे इसको स्केल तो करना है क्योंकि मुझे ऐसा मॉडल चाहिए और मुझे ऐसा एक बॉक्स चाहिए जो थोड़ा सा इस टाइप का हो, वो तो मुझे करना है, उसके बगैर काम नहीं चलेगा, ठीक है। इसको भी कर देते हैं, मगर अगर मैं दोनों को करता हूँ तो मसला वही आ रहा है यहाँ पर। अगर मैं दोबारा इसको, अ, Bevel करूँगा तो वही उसी तरह स्ट्रेच हो रहा होगा। तो इसको कैसे अवॉइड किया जाए? इसको अवॉइड करने के लिए क्या करते हैं हम लोग, ऑब्जेक्ट पर आते हैं, अप्लाई पे आते हैं, और अगर आपने स्केल अप्लाई किया है इसके ऊपर, जैसे मैंने स्केल किया है, ठीक है, तो मैं स्केल चूज़ करूँगा तो वो स्केल इसके ऊपर अप्लाई कर देगा और जैसे ही अप्लाई होगा आप ये देख सकते हैं ये सारी 1 1 1 हो गई। इसकी खैर है, इसका कोई मसला नहीं, ठीक है, ये सारे 1 1 1 1 हो। इसी तरह मैं अगर इस पर आता हूँ, ऑब्जेक्ट पर आता हूँ, अप्लाई पर आता हूँ और स्केल यूज़ कर, अगर आपने रोट-, अ, लोकेशन रोटेशन, अ, यानी लोकेशन रोटेशन और, और, अ, ये भी यूज़ किए हैं तो इनको भी आप या ऑल ट्रांसफॉर्म भी कर सकते हैं। मैं, मैं सिर्फ स्केल किया तो मैं सिर्फ स्केल ही चूज़ कर रहा हूँ। इसको भी मैं अप्लाई कर देता हूँ, ये भी 1 1 1 हो गया है। अब दोनों को सेलेक्ट करके टैब प्रेस करता हूँ, इस पर मैं लगाता हूँ Bevel। अब देखते हैं Bevel स्ट्रेच हो रही है या नॉर्मल आ रही है। तो 2 प्रेस करता हूँ, इसको लेता हूँ एच को, कंट्रोल B किया, अब बिल्कुल सही Bevel आ रही है, ठीक है। इसको मैं बढ़ाता भी हूँ, कम भी करता हूँ स्क्रॉल व्हील से, बहुत अच्छी Bevel आ रही है, ठीक है। अब वो मसला नहीं आ रहा जो फ्लैट हो रहा था। अब चले देखें, अब इंसेट भी करके देखते हैं। 3 प्रेस करता हूँ, इसको सेलेक्ट करता हूँ, आई प्रेस करता हूँ, अब इंसेट भी बड़ा अच्छा हो रहा है, तो आपको ये अप्लाई करना पड़ता है जो भी आप ट्रांसफॉर्मेशन इस पर लगाते हैं, वरना आपके पास ये stretching की ऑप्शन की इशू आएगा, और जब stretching का इशू आएगा आपका ऑब्जेक्ट अच्छी तरह से Bevel नहीं होगा, बहुत अजीब सा लगेगा, बिल्कुल सही नहीं लगेगा, अजीब बदसूरत टाइप का लगेगा, बहुत ही अगली हो जाएगा वो। तो ये आपको अप्लाई करना पड़ेगा, वरना जो है ये काम सही तरह से होगा नहीं। तो आपको उम्मीद, मुझे उम्मीद है आपको ये सब समझ में आ गया होगा कि किस तरह इस एरर को अवॉइड किया जाए और किस तरह इस इशू से बाहर निकला जाए।
अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए करम अभी कर लें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। मैंने ये नोटिस किया है कि आप में से काफ़ी लोग मेरे वीडियोस मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर देख रहे हैं, तो भाई अब मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप zinteractive कम्युनिटी का एक अहम हिस्सा बन जाएं। और एक और अहम बात बताता चलूं, प्लीज़ मेरी वीडियोस को डाउनलोड ना कीजिए, सिर्फ उन्हें ऑनलाइन देखें। जब आप उन्हें डाउनलोड करते हैं तो मेरे चैनल का वॉच टाइम आवर असरअंदाज होता है, जो बहुत नुकसानदेह है। तो प्लीज़ आप उन्हें डाउनलोड ना करें बल्कि ऑनलाइन देखें। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दें और अपना बहुत ख्याल रखें।